इस वीडियो एपिसोड में आपका स्वागत है आज डियाई के बारे में मैं कुछ कहना चाहता हूँ जो अनेलिसिस है अब तक के मेरे द्वारा पोस्ट किये गए डियाई का और एक्जाम के इंटेंशन का तो मैं एक बात कह दूँ कि एक्जाम पेपर का अनेलिसिस ये कहता है कि अगर सिंप्लिफेकेशन पर आपका कमांड नहीं है बिना काल्कुलेटर के आप कैल्कुलेशन दंग से नहीं कर सकते तो हमें आपकी जरूरत नहीं है ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ क्योंकि just 61 नंबर डियाए जो मैंने पोस्ट किया था और उसे आप सबोंने देखा वो SBI PO 2016 में प्री का था और उसका वो डियाए ये बताता है कि अगर सही दंग से कैल्कुलेशन करने आपको नहीं आता तो आप मेरा एक्जाम पास नहीं कर सकते प्री में ही नहीं कर सकते मेर में तो हम आपका टेस्ट लही लेंगे कैसलेट से वहाँ भी डाटा इंटेपरटेशन से डाटा सेफिशियन्सी से प्री में हमें ये चाहिए और आज आज जो मैं डियाई लेकर के आया हूँ वह भी SBI P.O. क्लर्क प्री का है SBI P.O. क्लर्क का SBI P.O. क्लर्क प्री का है 2016 उसका ये डियाई special demand करता है कि calculation कर रहें और data को देखने के लिए आपको आता है कि नहीं आज आप बहुत enjoy करेंगे क्योंकि ज़िए आपने इन methods का इस्तेमाल नहीं किया तो फिर ये डियाई आप नहीं बना सकते पिछले post में भी जो simplification का मैंने किया था उसमें मैंने कहा था कि simplification का ये 5 question का set क्या सिर्फ मेरे students के लिए बना है और yes उसके सारे methods मैं यूज करता हूँ और मेरे students यूज करते हैं इसके अलबा और कोई यूज नहीं करते इसमें भी आपको वैसा ही फ्री लोग आई है the number of various crimes as supplied by national crime record reported in different states in the year 2012 and 2013 वाहां space नहीं था मैंने यहां लिखा 2012 and 2013 8 different states जान बूज करके 8 columns आपे है ताकि calculation आपको आता है कि निको test हो और six different type के crimes है table समझने में कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी जैसे state बिहार है इसमें stocking के कितने मामले है उस year में 352 बिहार में assault के कितने मामले है 496 और ऐसे करके और stocking के different states में क्या मामले है गो दिया हुए देखने पर यह D.I.E. simple लगता है लेकिन इसका data जब calculate करने के लिए कहेगा तो देखने की एक विशेश नजर चाहिए उन नजर क्या होगी अभी देखते हैं इसमें कहीं है नजर अलग होगा इसमें कहीं है नन व देखने का नजर यह अलग होगा इसमें कहीं है one of these सब कुछ मतलब exam board आपको परिशान नहीं करता ये question कहता है कि approximately देख लीजिए कितने का difference है और इसके मुताबिक आप बताईए इसमें से कौन सांसर होगा मैं आपको पढ़िया से उसका rule बताता हूँ समझाता हूँ देखिए लिखने की हाँ जरुवत नहीं है यहीं पर चल जाएगा लेकिन फिर मिटाना होगा काटना होगा तो हमारा table disturb हो जाएगा इसलिए मैं यहां लिखता हूँ हिमाचल परेश में देखिए देखिए पहला डाटा है ये दूसरा डाटा है ये इस डाटा को हम लोग हंड्रेट्स के रूप में देखते हैं कैसे दिखेंगे हंड्रेट्स के रूप में दिखेंगे हंड्रेट्स के रूप में दिखेंगे हमें लिखने की आवस्पता नहीं है हमें लिखने की आवस्पता नहीं है लेकिन फिर भी आपको सम्झाना है इसलिए लिख रहा हूँ मार्क करना ही काफी है यहीं मार्क कर देंगे तो काफी है लेकिन आपको सम्झाना है तो मैं लिखता हूँ दरसल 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 वो क्या है हमें इन्हें ही देखना है hundreds से बाकी छोड़ दिजे, बाकी की जरुवत नहीं है, हमारा ध्यान सबसे पहले कहा जाता है, हमारा ध्यान जाता है, सबसे पहले 36 and 22 पर, ये कितना हुआ, 58, ये 58 and 4, 62 and 5, 67, 67 हुआ कि भी बोले, 67 हुआ और इसे 300 बोलेंगे, 367, 367, 367 बोले थे, 367 बोले थे, 100 दरो, देखिए, 100 और बाकी भी मिलके, 100, 200, 369, 100, answer, 369, 100, answer, 369, 100, answer, मतलब एक दो इतर होगा, इससे जादा नहीं है, ऐसा नहीं है कि 369 का 368 हो जाएगा, देखिए, 369, 100, 369, 100 के आस पास कोई है, देखिए तो, बहुत दूर-दूर है, 369 से बहुत दूर-दूर है, ऐसे ही calculation करना है, अगर आप ये 8, 4, 4, 4, 2, 5 रहने लगे, तो फिर कदम होगे एक्जाम, कोई मतलब नहीं रहे एक्जाम का, समझ में आगे हैं, हंड्रेट्स को पहले देखते हैं, हंड्रेट्स को, आप ऐसा भी कर सकते हैं, कि डैसिमल दे दिजे थोड़ी दिर के लिए, ताकि आपको साफ-साफ समझ में आए, अब आपको दिखना हंड्रेट्स की अव्धरेटाथ छोड़ दिजे नहीं है, और बाकी सब ले दिजे जितना आया उतना हंड्रेट्, हम लोग क्या बुले, जो अशाइवाला बार्ट है ना, इसको बुले, ये, ये, बिल के हंड्रेट्, देखिये, देखिये, और उसके बाद 100 के रूट को कांट कर लिए, बहुत आसान हो जा जाएगा यह आपका डाटा, ठीक है, second number question, हर question में मजा आएगा, आएगे, find the ratio of stalking and assault in UP to theft and criminal trespass in हर्याना, मतलब UP और हर्याना में two crimes हैं और two different crimes हैं, जो की हर्याना में हैं और कुछ two हैं जो UP में हैं, दोनों के sum का आपको ratio बताना है, हाला कि हो सकता है कि data टेड़ा नहीं है, तो हम दोनों निकालने पर क्यों निकालें, आईए आईए आईए, सबसे पहरा क्या है ratio, इसमें और इसमें, इसमें मतलब stalking and assault in UP, आएए UP, stalking and assault, इस से 15 इसको यहां देदीजे, 100 और 210, 210 आया ने जी फस्ट वाला, 21 वाला इसा है, इदा देखिए, इदा देखिए, 21 वाला answer, कुछ नहीं करना था, दूसरा निकालनी की जरूरत क्या है, 21 मौझूद है, cancel होगा, अंत में 21 बचेगा, लेकिन है, 21 से छोटा अगर होगा ना, एक बात आ है, हमारे 21 में 3 है, 7 है, इस सब है ना, इस सब factor होने चाहिए, वे ओर 21 है, लिस्ट है, answer, आप चाहें, तो बागी दोनों भी निकाल के लिखें, cancel करें, यह आएगा, समझ गया, चाहें तो निकालनी चाहिए, जरूरत नहीं है, UP to theft and criminal in Haryana, Haryana मैं, theft and criminal, हाँ, यह दोनों, सम करने आना चाहिए, क्या कि यह, यह 3 लेकर के इसको दे दिए, 260, 260, 520, 520, 520, yes, 21 is to 52, सम ऐसे करते हैं, exam के question है, मेरे questions नहीं है, और पटाएंग data होने के बावजूद, data में एक संगीत है, संगीत यह है, 57 and 63, हर जगा ऐसा में जायाएगा, 3rd question, इस पूरे सट का सबसे शांदार question, find the approximate average of murder and theft in all the 8 states together, अगर इसने आपने मेरे तरीके से नहीं बनाया, तो फिर इसे बनाना बेकार है, question क्या जानते, वह ही हो जाएगा, लेकिन मैं यहाँ लिखूँगा, समझाओँगा, बताओँगा, theft and murder, पहले कोई भी रहे, murder, theft, हमारे यहाँ पहले theft हम आपर, देकिए theft and murder, तो theft देखिए, 265, मैं लिख रहा हूं, आपको सम्झाने करिए, 216, 53, 122, 24, 252, 675, 257 and 278, यह theft हने, को एक मिलत ना हुजा है, yes, or murder, 132, 125, 56, 354, 173, 764, 261 and 252, question जो कहता है, वो यह कहता है, कि इन दोनों crime का जो average होगा, approximately इन सारे state में बताई, तो इन दोनों crime का बिहार में यह number है, दोनों crime का, तो इनका average निकाल लें, इनका average निकाल लें, जो भी समझें, जोड़के दो से भाग देते हैं, et से जो बन में आए करें, add करके 2 से divide कर दे, जो करना है किजिए, इसको average निकाल लें, average निकाल लें, average निकाल लें, average निकाल लें, DI number 1, DI number 1 में मैं कह चुका हूँ, और पता नहीं वो एक sentence ही उसके वाइरल हुने का कारण है, वो कुछ ही दिनों में 1 लाग पार कर चुका है मैं, DI 1, data interpretation 1, और वो लगातार सबसे जादा देखे जाने वालों में हैं, मेरे जितने भी वीडियोस हैं, कि average of the differences is same as the difference of the averages, ये sentence सबसे पहले उस डियोई में बोला गया था और उसकी शुरुवात ही थी, ये 8 times average निकालेंगे और फिर उनका approximate sum करेंगे, sum करके average चुन ले लें, कहने का मतलब एक तरीका इसका sum कर लें, इसका भी sum कर लें, average ले लें और add कर दें या add कर दें और average ले लें, सुनिए, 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 best way है कि हम पहले इनका sum कर दें, Sum, kaum, Ka average ले लें, फिर इनका average to two से divide करेंगे तो हो जाएगा, तो इनका sum निकालते है, sum, sum, Sum कैसे निकाले ? सुंधर-सुंधर ठंसे, देखिए sum कैसे निकालते हैं, इन दोनों को add करेंगे तो बोलेंगे four hundred, बोलें कैसे four hundred –3 है ? त्रिलेस आने देखे तो 65 है और यह थी है, 32 है, 3 छोड़िये ने, विजरूत नहीं है, फ़र्थ नहीं पड़ता है इसका सम कितना है? 300, हम तो 100 के उप में देखें, बोलेगा यह तो 41 है, अरे छोड़िये न 41 है, तो बाज में देखेंगे नहीं लेंगे यह कितना है? 100, यह कितना है? 9, अरे छोड़िये न 9, 9 लजर आए तो बोले 50, बड़ा अच्छा है, इसको क्या बोले? 100, 100 में क्या है? 122 and 3, 125 होता है न, 125, लेकिन 125, 100 के साथ में एक बात यह है, कि यह दोनों हो जाता है, 78 तो वहां से ले लेते हैं, ले लेते हैं, 22 ले लेते यह बात में हिसाब करेंगे, तो 126, 100, 100, यह 100 लिखने की जोरो तो वह आपको सम्याने के लिए बोले, हमको सिर्फ यह लिखना है, 4, 1, 4, 3, 1, 100 इसको लिखना है, इसको जाना देखिए, इसको देखिए, यह वाला हम लोग क्या बोलेंगे? यह भी बोलेंगे 400, यहां से 250, यहां से 150, बोलेंगे 400, बोलेंगे, कैसे 400 बोलें, 250 लिया लोगा, यहां न Escape, यहां पर रख दिया, एक्स्टा अकण दिया, आजकर आप समझ ले है, रख दिने का मतलब क्या होता, यह धूनों का हिसाब हो गया, प्लस 3, यह 3 इको कौन पुंचता है, चोड़िया न यह दे देखेरी क्या हो लग? यह ऐसा 9 आया कि इस तरह 50 हो गया, देखिए माइनस 22 आगया यहां, ठीज प्लस 25 हो गया, खतम हो गया. इधर आएगी, इसको इसको नोग क्या करते हैं? इसको भी हमनों बोलते हैं 800, इसको बोलते हैं 700, थोड़ा बढ़ा के बोलते हैं 800, 36 के सिंस ले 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 लेते हैं, बात में देते रहेंगे, तो यह कितना हुआ, 800 और 700, 1500, 1500, हमने वह 100 लिखने का है, 15 लिखने का है, बुले कैसे लिखते हैं, यहाँ पर minus 35 था, और यहाँ पर minus 36 था, बुले छोड़िये न, यह पचास तयां दे दिये न, हिसा भी नहीं करना 700 जी, 7, 11, 18 होता है न, 18, दे देंगे न, बाई, क्या रखा है, फोफ, फिर बोलते हैं, यह बादा ही बोलते हैं, 500, 100, 500, कैसे 500 बोलेंगा बाई, यहाँ पर तो 28 है, और 2 है, तो ठीन है, तो लेक देजिए न, 30, fast, इसके बाद कुछ खास नहीं है, यह काम कितना असानी से ह पर देंगे, 100 के रोंट को पकड़ के लाईए, और 8 में दिस्ट्रिबूट कर देजिए, उनका अवरेज ले लिएचे, बाद में, उनका अवरेज ले लेंगे, इन दोनों, इन दोनों का अवरेज होगा न, by 2, by 2, by 2, फिर इन पूरे का अवरेज होगा न, by 8, हमने अभी पर देंगे तक इनके sums लिये है, जावज लीय है, सबको जोड़ा, उनका अवरेज देते हैं, 10.1, एवरेज कैसे लिए, कैसे लेगे, अरेじゃ, अवरेज लिए मैं क्या है, देखी तो परने समझीए परे, यह 20 है, और यह 5 और 5 नहिए, सम्झे 56 है, और यह त्याव क् tगर अ जाते हैं क्यों मतलब सब से पहले काने के पहले यह जो सब को क्यों आड़ का है 126 हाना, 100 का नोट, 120 को पकड़ के लाए और 8 में बाटेंगे, तो 15 डेक सो बीस होता है कि नहीं, जल्दी बुले, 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 यह 15, 15 होट बिले है कि नहीं, यानि 1500, 1500 होगा कि नहीं, सब में बढ़ जाएगे नहीं, 8 में बढ़ जाएगे नहीं, बाकी 6 की बारे बात करते हैं वो भी देखिए 10 है ना और 20 है 30 है ना 5 35 है ना 35 और ये 5 40 हुआ ना और 43 हुआ 43 हुआ 43 हंडड़्स है क्या है 43 हंड़्स को अगर हम लोग 8 में डिवाइट करें आठ लोगों में 8 में डिवाइट करें तो 500 पड़ेगा कि नहीं क्या बचा 300 यहां नहीं रहते हैं यहां यां 300 300 को बातिये नगल ऐसा क्या हो जागा नहीं होगा बाते्रेड ना और यहाँ पर क्या है तेकि यहाँ पर कुछ नहीं है यहाँ पर 8 था यहाँ पर धेकि 11 – 11 है यानि इक बताम है कुल बालाकर ट्वेटेएट है है की 38 यानि 328 को 8 से डिवाइड गर दीजे 4,4,4 चार,4,4 बार में काठी है है। 1,4 4 440 से कोई घज नहीं है, एक ही बात है, फटी काड़िये, ये क्या होगा, 2040 होगा, और इस कहा, 1020, 1020 is the answer, this is the answer, this is the answer, क्या किया ये समझ रहे, इनका average, इनका average, इनका average, इनका average, Syria, Approx, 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 फिर इनने सब का average, एक तरीका, जो será कोश्रे कह रहा तहा, नह, और इनका Sum, इनका average, इनका average, इनका average, दोनों का average, का average, तो करेंगे ऐनसा, सिदा Approximation करके Sum निकाल के बाढगे बाढ़ तурыЛ, और ऐसा निकाला, ऐसा निकाला की इसर उड़ता गया, cancel होता गया, कोई कास खास value नहीं है, और उसके बाद उसका हमने hybrid area answer, इसको ठीक से नहीं समझ में आगा, दुबारा दिखिए गया, क्योंकि मैंने सिलसले बार एक एक बात कही है, और दुबारा फिर नहीं कहना तो plus कम है, तो minus, वो करते चले जाते है, और उसका हिसाप भी होता जाता है, होता जाता है, इससे बहुत कम फर्क परता है, देखिए, 120 आया, ये क्या फर्क पर जागा, 20 ना होके, 19 होता है, 18 होता है, तो क्या हो यादा, बताईए, बताईए, कोई हैस के नहीं जी, समझ में नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं, तोटल नंबर अफ एस्टार्ट अद मर्ड़र्स तोगेदर इन बिहाः, इस वट पर्सन अफ टोटल नंबर अफ ट्राइम्स इन डाद सेट अर डेसिमिल के बाद इतना सर्थ कुछ लिखा हुआ है, कौन बनाता है, हाँ, ननबदीज है क्या, एक तो 25.5 है ने 25 परसन है, ओके कोई बात ही देख लेंगे, ज्यान रख लेंगे, 39, 29 बहुत दूर दूर है सिर्प यहां पर 25 है, एक में सिर्फ 25 परसन है, और 25.82 परसन है, बहुत दूर है, 25.82 परसन है, ठीक है, बहुत दूर है, हम लोग लगना की निकालेंगे, approximation करेंगे, देखिए, assault and murder in Bihar, Bihar में assault and murder, क्या कीजिए इसमें से 4 निकाल के इसको दे दीजिए, तो 500, 1, 628, 628 हुआ कि नहीं, यह कितना परसन्ट है निकालना है, किसका निकालना है, टूटल प्राइम्स is that state, Bihar में जो टूटल प्राइम्स है उसका, मैं यह लिखूं कि न लिखूं, अच्छा लिख देता हूं समझाने के लिए, टूटल प्राइम्स का मतलब है, 352, 496, 265, 132, and 332, ऐसे करके हैं, हम जो क्या करते हैं देखिए, समझे पहले, हमने बोलते हैं, कि यह जो 265 है, और यह, यह दोनों हो गया 600, और यह 500, शुरिया ला, यह 32 और यह मिलकर के लगता, यह 3, 3, 600, और 5, 600, 5, 1100, यहां तक 1100 हो चुका है, अब 11 and 4, 1500, इसको चाहे आप 90 बोल लिजे, या जो बोल लिजे, तो 1500, 90 टाइप का बोल लिजे कुछ भी, एप्रॉक्स, इसे हम लगभग 1600 जैसा बोल सकते हैं, और 10 परसंट कितना है, 160, 40 परसंट कितना हुआ, 640, 40 परसंट से थोड़ा कम है, बताईए और कोई है, सिर्वाए 39.8 के, बोली ऐसे बनाएगे कि नहीं, बनाएगे कि नहीं, सौन कर बनाएगे किन एग्जाम कभी पर है, देखिए, 10 परसंट, यह थोड़ा और कम होगा, जो भी हो, कोई फ़र्फ नहीं पढ़ता, तो देखिए, यह क्या है, 1590 है, थोड़ा और कम होगा, थोड़ा और पढ़ेगा, देखिए, यह क्या हुआ, 40 परसंट बोले, 640 अगर होता तो यह थोड़ा कम है, 90 है, थोड़ा और कम होगा, थोड़ा और कम होगा, 630 होगा, 80 सी, 40 परसंट से थोड़ा कम होगा कि नहीं, 39.something है कि नहीं, ऐसे ही बनाना है, ऐसे ही सौल भी करना है, और अब इसका लास्ट कुश्च्चन, find the difference between the number of various crimes committed in Bihar and that in Rajasthan, फिर एक excellent question आपके सामने है, आप समझ रहे हैं, Bihar and Rajasthan इन दोनों का, दोनों का difference लेना है सारे crimes का, कहने का मतलब इस सब को add कर दें, इस सब को add कर दें और less कर दें, कुश्च्चन का अर्थ तो यह है, एक्जामी उबर हो जाएगा, फिर करही कैस इसे, differences सीधा सीधा ले लेते हैं, कैसे लेते हैं, यहां लिया जा सकता है, लेकिन यहां आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं यहां data लिखता हूं, जिसको कि मैं change भी कर सकता हूं, 496, 265, 132 and 332, यह बिहा का है, और Rajasthan, 273, 276, 278, 252 and 353, एक तरफ डारेक्शन में लोग प्लस मान लेते हैं, माली लिखो प्लस मान लेते हैं, तो इसलिए कितना ज्यादा है, 2729 देखी, 2779 ज्यादा है, हैने ज्यादा है, ज्यादा मने प्लस, यह बाला 500 मान लेते, 500 मान, यह 500 मानेंगे तो क्या होगा, 224, 220 कुली, कितन 13, 12 से कुछ होता नहीं है, फिर पूरा लिखी न, कोई हाज नहीं है, इसमें क्या दिखते है, और ये तो कम है न, माइनस, माइनस कितना है, 120 less है न, और ये भी कम है न, 21 less है न, देखे, ये पूरा में क्या न जार आता देखी, इनको लेंगे 41, यह ओला 41, 3, 44, 54, 154 को लेत करना है यह पूरा value किसके परावर है 154 154 को कहा से less करें इसमे से less किजिए क्योंकि 200 का मतलब हुआ 46 और 20 यानि इसका जो value हुआ 46 200 से less 46 and 20 46 and 20 का मतलब हुआ 66 इसको add कर दीजिए कैसे करेंगे सिर्फ 1 इसका इसको दे दीजिए तो 80 और 65 145 हुआ की नहीं answer बुलिए एक particular direction को positive मानते वे ज्यादा है ज्यादा है plus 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 कम है कम है कम है सुचिए किसको कहां ले करके दे दे की बच जाए 66 और यह हो 45 145 बोलिए इस डियाई में आपको मजा आया की नहीं जो भी मेरे chapters हैं जिनको मैं serial ही बोलता हूँ कि नहीं देखिए वो इसी लिए हैं क्योंकि यह नजर तभी विक्सित हो पाएगी जब आप पहले basic calculation करेंगे उसके सब के सब episodes देखेंगे और उसका practice करेंगे इसके बाद solve करने का जो तरीका है method है वो basic के बाद सबसे पहला chapter है problem best on ages then partnership then average then percentage then simple then compound interest इतना जो लगातार पढ़ लेंगे देख लेंगे उसके बाद उनको mathematics का नजरिया समझ में आ जाएगा और उसके बाद मेरी और से कोई order नहीं है इसके बाद चाहे तो time and distance का section ले लिजिए time and work का ले लिजिए simplification and approach डियाए जो करना हो किजिए लेकिन उस series में compound तक करने के बाद और मेरी नजर में वो 50% course है question के ख्याल से 10% भी नहीं है लेकिन mathematical जो knowledge है उसके ख्याल से वो 50% course है और उसके बाद बाकी सबी 50% है okay all the best